Hi everyone, welcome back to a new video. तो आज के वीडियो में हम लोग बेसिकली सबसे पहले निफ्टी के ऊपर बात करने वाले हैं एंड मैं आपको कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट चीजें दिखाने वाला हूं जिससे आपका माइंड और ज्यादा ओपन होगा मार्केट को लेके, और साथ ही साथ उसके बाद हम लोग दो ऐसे स्टॉक्स पे यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं जो कि मुझे टेक्निकली एंड फंडामेंटली दोनों तरीके से अच्छे लग रहे हैं। उससे पहले आप लोगों के लिए एक छोटा सा काम ये है कि कॉमेंट सेक्शन में आपको मुझे ये बताना है कि आपको लैपटॉप पे स्क्रीन देखने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, या फिर आपको वही वाला वे ज्यादा पसंद था जिसमें हम लोग आज तक हमेशा रिकॉर्ड करते हुए आए हैं। अगर आप एक नए सब्सक्राइबर हो या फिर नए व्यूअर हो तो भी आप मुझे ये चीज जरूर बताइएगा कि आपको क्वालिटी कैसी लग रही है। ओके, चलिए अब हम लोग सीधे चलते हैं सबसे पहले निफ्टी के ऊपर। यहाँ पे मैंने आपके सामने एक लाइन ड्रॉ करके रखी है 25,000 के लेवल की। अब ये मैंने क्यों आपके सामने यहाँ पे ड्रॉ करके रखी है, चलिए थोड़ा सा इसको इन डेप्थ समझते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको एक रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। ओके, ये रेजिस्टेंस मार्केट ने कब बनाया था, फर्स्ट ऑफ अगस्त को। उसके बाद यहाँ पे आपको एक अच्छा खासा ड्रॉप देखने को मिल रहा है एंड देन यहाँ पे क्या हुआ, Breakout आया और रिटेस्ट हुआ, फिर निफ्टी हमारा ऊपर गया। तो अब अगर हम लोग Breakout लेवल से देखना चाहें कि मार्केट ने एक्चुअली में रिटर्न कितने परसेंटेज का दिया है, तो हमें यहाँ पे क्या समझ में आएगा कि अराउंड अराउंड 4 टू 5% का रिटर्न निफ्टी ने दे दिया है। बट ये हो गया निफ्टी की बात। निफ्टी तो काफी अच्छा खासा भागा है, ये तो हमें समझ में आ रहा है, बट हमारे स्टॉक्स उतना ज्यादा अच्छा परफॉर्म क्यों नहीं कर रहे। एक्चुअली मैं हमारे इस वजह से बोल रहा हूँ बिकॉज ज्यादातर रिटेल जितने भी ट्रेडर होते हैं उनको यही प्रॉब्लम होती है कि उनके स्टॉक्स परफॉर्म नहीं कर रहे होते हैं। ये मैं अपने लिए नहीं बोल रहा हूँ एक्चुअली में। अब बात करते हैं यहाँ पे उस रीजन की। तो मैं चलिए आपको लेके चलता हूँ स्मॉल कैप के इंडेक्स पे, जिससे आपको ये चीजें समझ में आएंगी कि एक्चुअली में प्रॉब्लम आ कहाँ रही है। तो ये है आपका स्मॉल कैप का इंडेक्स, जो कि हम लोग स्मॉल कैप 100 इसको बुला सकते हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो देखिए क्या प्रॉब्लम हुई है। इस चीज को मैं जरा से यहाँ पे हाइड कर देता हूँ तो इसकी नीड नहीं है हमें। ये वही लेवल है जिस लेवल पे निफ्टी ने अपना रेजिस्टेंस बनाया था फर्स्ट ऑफ अगस्त को, एंड यहाँ पे भी आपको यही लेवल देखने को मिल रहा है, कितने का, 19,200 का। बट यहाँ पे डिफरेंस क्या है, निफ्टी ने इस लेवल का जब Breakout करा है उसके ऊपर 5% का मूव दिया है। बट अगर देखें कि स्मॉल कैप ने क्या करा है तो यहीं पे सारा का सारा कंसोलिडेशन हुआ है स्मॉल कैप में अपने Breakout लेवल के पास में। इसने कोई भी ऊपर 5% का मूव नहीं दिया, जबकि देखा जाए तो निफ्टी से ज्यादा हमेशा ये गिरता भी है और निफ्टी से ज्यादा हमेशा भागता भी है। तो अगर निफ्टी 5% का मूव दे रहा है तो स्मॉल कैप को एटलीस्ट यहाँ पे 7 टू 8% का मूव देना चाहिए था, जो कि हमें यहाँ पे मिसिंग देखने को मिल रहा है। अब काफी लोग तो ये कहेंगे कि सर ये तो प्रॉब्लम वाली चीज है, अब यहाँ पे हम लोग पैसा कैसे कमाएंगे अगर स्मॉल कैप ऊपर नहीं जाएगा तो। तो देखिए अच्छी चीज भी यही है, अगर सारे के सारे स्टॉक्स ऊपर चले जाएंगे तो आप बाई किसमें करोगे, राइट। तो अब हमें कैसे स्टॉक्स ढूंढने की जरूरत है जिनमें अभी ज्यादा लंबा रनअप नहीं आया है, या फिर ऐसे स्टॉक्स जो ऑलरेडी रनअप दिखा चुके हैं एंड अब कंसोलिडेट कर रहे हैं। तो देखिए अच्छे स्टॉक्स ढूंढने का जो एक सेंस होता है वो प्राइस एक्शन वाइज तो मैंने आपको बता दिया, बट अगर हम फंडामेंटल वाइज बात करें तो आपको ये देखना जरूरी है कि कहीं कंपनी फालतू में तो नहीं भाग रही है, उसके पीछे कोई भी रीजन होना चाहिए जो आपको एक तरीके से स्ट्रॉन्ग माइंडसेट आपका बना सके कि हाँ ये कंपनी जो मैं बाई करने जा रहा हूँ इसमें सिर्फ ये रीजन नहीं कि स्टॉक भाग रहा है तो चलो मैं भी घुस जाता हूँ, इसके पीछे का आपको सॉलिड रीजन पता होना चाहिए कि फंडामेंटल वाइज ऐसा क्या हो रहा है कंपनी में जो कंपनी अभी भी आगे परफॉर्म कर सकती है। तो यहाँ पे मैं ज्यादा आपका आप टाइम नहीं लूंगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि एक्चुअली में निफ्टी और स्मॉल कैप में हमें एक यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिल रहा है। या तो हमारा स्मॉल कैप जाके निफ्टी को यहाँ पे कवर अप कर लेगा कि और ऊपर चला जाएगा, या फिर क्या होगा कि निफ्टी हमारा नीचे आ जाएगा और स्मॉल कैप को यहाँ पे कवर अप कर लेगा। अब ये चीज जरूरी नहीं कि एक हफ्ते में हो जाए, दो हफ्ते में हो जाए, बट आपको अपने माइंड में ये चीज रखनी है कि या तो भागेगा तो क्या भागेगा, स्मॉल कैप भाग सकता है, गिरेगा तो क्या गिरेगा, निफ्टी गिर सकता है। एंड एक चीज आपको पता होनी चाहिए कि निफ्टी क्या है, मदर ऑफ ऑल मार्केट जो हमारे इंडिया में है। तो अगर निफ्टी बहुत बुरी तरीके से नीचे आएगा तो स्मॉल कैप में भी आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। ये मत समझिएगा कि अगर निफ्टी नीचे आ रहा है तो चलो स्मॉल कैप को जाके बाई कर लेते हैं। आपको हमेशा स्टॉक स्पेसिफिक अप्रोच रखनी है और हमेशा ट्रेड करते समय स्टॉप लॉस को फॉलो करना है। यहाँ पे मैं आपको ये बताने नहीं आया हूँ कि आपको इस स्टॉक में एंट्री लेनी है या फिर नहीं लेनी है। मैं एक्चुअली मैं ये आपको समझाने आया हूँ कि किस तरीके से आप ट्रेड कर सकते हो और कैसे चार्ट्स को पढ़ सकते हो। तो चलिए आज के अपने पहले स्टॉक के ऊपर चलते हैं। अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं करा तो जल्दी से कर दीजिए सो दैट मुझे और ज्यादा मोटिवेशन मिले आप लोगों के लिए ये वीडियोस लाने में। ओके, तो अगर हम लोग सबसे पहले अपने स्टॉक के ऊपर चलते हैं तो उसका नाम है एडवांस एंजाइम। अगर आप इस स्टॉक में देखोगे तो बहुत अच्छी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि आपको मंथली चार्ट पे लेके चलता हूँ। ओके, सो ये है हमारा मंथली चार्ट एंड यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, जरा मैं कर्सर पे एक बार वापस पे आता हूँ। तो मंथली चार्ट पे क्या देखने को मिलेगा कि अराउंड 2017 का एक लेवल था स्टॉक का 460 का, राइट। अगर इस पूरे जोन को हम लोग कंसिडर करते हैं तो ये जोन हमारा कौन सा निकल के आएगा, 450 से लेके 480 तक का। तो आप समझ रहे हो कम से कम 10% का ये जोन था जिसका स्टॉक ने Breakout देने का कब ट्राई करा, इसने ट्राई करा 2021 में, बट क्या यहाँ पे Breakout आ पाया, नहीं आ पाया। क्यों नहीं आ पाया? क्योंकि हम यहाँ पे मंथली चार्ट देख रहे हैं एंड मंथली कोई भी कैंडल इसके ऊपर क्लोज नहीं हो पाई है। तो 2021 में देयर वाज नो Breakout. अगर अभी हम रिसेंट की बात करें कि अभी एक्चुअली में क्या हो रहा है, यहाँ पे कोई Breakout देखने को मिला है क्या, तो आप लोग मुझे खुद ये चीज कॉमेंट में बताइएगा कि ये Breakout है या नहीं। ओके, मैं आप लोगों के लिए वेट करने वाला हूं, तो कॉमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, आप मुझे बताएंगे कि ये Breakout यहाँ पे हम इसे कह सकते हैं कि नहीं। तो ये हो गई मंथली की बात, मैं आपको हर चीज यहाँ पे क्लियरली दिखाना चाहता हूँ। सो, अब मंथली के बाद हम लोग किस पे आएंगे, सीधे के सीधे वीकली चार्ट पे आ जाते हैं। अब मैं आपसे वही सेम क्वेश्चन यहाँ पे करने वाला हूँ, क्या वीकली चार्ट में हमें यहाँ पे एक क्लियर Breakout देखने को मिल रहा है? आपको क्या लिखना है कमेंट सेक्शन में, मंथली के सामने यस या नो और वीकली के सामने यस या नो। यस का मतलब Breakout सही है, नो का मतलब Breakout गलत है। ओके, सो ये है वीकली चार्ट, सेम चीज आपको दिख रही होगी 2016 या 2017 का रेजिस्टेंस वीकली चार्ट पे भी वही सेम दिख रहा है यहाँ पे आपको। और अब यहाँ पे एक हमें Breakout आता हुआ देखने को मिल रहा है, आपको बताना है कि ये सही है गलत। तो ये हो गया आपका काम। अब आते हैं आगे और इसके ऊपर डिस्कशन करते हैं कि एक्चुअली में अभी हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं। तो देखिए वीकली चार्ट पे आपको एक प्रॉपर बड़ी सी ग्रीन कैंडल दिख रही है जिसने यहाँ पे Breakout दिया है।
उसके बाद स्टॉक क्या कर रहा है, उसके बाद यहाँ पे स्टॉक रिट्रेस करने के लिए आ रहा है। अब आपको ये चीज पता होनी चाहिए कि कहां तक रिट्रेस हो सकता है। तो देखिए दो लेवल्स हैं, बहुत ज्यादा सिंपल से। पहला लेवल है आपका 490 का, राइट, दूसरा लेवल आपका कौन सा है 460 का। तो इस बीच में आके भी स्टॉक रिवर्स कर सकता है, इससे पहले भी स्टॉक रिवर्स कर सकता है 490 को टच करके। कुल मिला के ये दोनों लेवल्स इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर से भी कर सकता है, इसके बीच में से भी कर सकता है। अगर इसके नीचे चला गया स्टॉक तो हम इसे कंप्लीटली अवॉइड कर देंगे। ओके, तो ये था वीकली चार्ट का एनालिसिस। अगर यहाँ पे मैं बात करूं कि एक्चुअली में हमारे टारगेट्स क्या हो सकते हैं, तो देखिए ये हैं आपके टारगेट्स 680 के। अब ये 680 के टारगेट्स मैंने कैसे फाइंड करें, बहुत सिंपल सा तरीका है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपली फिबोनाची का यूज करना है। यहां से हम लोग फिबोनाची सेलेक्ट कर सकते हैं अपना, और इसमें क्या करेंगे कि All time high से जाके जितना भी स्टॉक ने डेप्थ यहाँ पे मारा है उतना अगर हम लोग जाएंगे तो हमें पता चल जाएगा कि इसके एक्चुअली में अपसाइड पे टारगेट्स क्या हैं। अगर हम इसे सही से जरा यहाँ पे प्लेस करें तो चलिए हम देखते हैं कि अपने इस Breakout लेवल से जो कि सबसे नीचे वाला है, राइट, ये जो 450 का लेवल है, इसके नीचे का जो भी यहाँ पे हमें मूव देखने को मिला है ये, ओके, इसे हम कंसिडर करते हैं फिबोनाची में। स्टार्ट हमने यहां से करा है, लेके गए हैं हम इस लेवल तक, एकदम बॉटम तक, तो इसकी वजह से हमें एक लेवल मिलता है ये, this is our 670 to 680 levels. तो ये हमारे टारगेट हो सकते हैं। अब यहाँ पे अगर हम परसेंटेज वाइज बात करें कि हमारा परसेंटेज वाइज यहाँ पे क्या टारगेट आ रहा है, तो चलिए वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो Breakout लेवल से अगर 485 से हम लोग देखें तो ये टारगेट आपका आता है 40% के आसपास। सो आप देख के काफी अच्छा लगता है कि 40% के रिटर्न मिल सकते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ 40% की लालच में भागते हुए चले नहीं जाना है। यहाँ पे रिस्क को मैनेज करना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो देखिए अगर मैं यहाँ पे ट्रेड लेता हूँ तो मेरा ट्रेड प्लान क्या रहेगा, इस लेवल 490 से लेके 450 के बीच में कहीं पे भी अगर हमें एंट्री मिलती है, मतलब रिवर्सल मिलता है तभी हम एंट्री करेंगे, सिंपल सी चीज। वहां पे एंट्री ट्रिगर होने के बाद जो मेरा स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा 430 के नीचे। अब ये 430 कैसे लेके आया मैं, सिंपल सी चीज है, ये आपका Breakout कैंडल है, ओके। इसके पहले यहाँ पे आप देखोगे तो एक महीने तक स्टॉक ने कंसोलिडेट करा है। अब इस एक महीने के कंसोलिडेशन के नीचे अगर हम अपना एसएल रखेंगे तो चांसेस कम होंगे उसके हिट होने के। और जब भी मैं वीकली या फिर मंथली के ब्रेकआउट्स की बात करता हूं तो वहां पे मेरा ये माइंडसेट रहता है कि मुझे सिर्फ एक वीक में एग्जिट नहीं करना है। अब विक आपकी डेली चार्ट में भी बन सकती है, वीकली में भी बन सकती है, बट अगर स्टॉक बहुत ज्यादा नीचे जाने लगता है तो आप सिंपली उसको एग्जिट भी मार सकते हो। आपके माइंड में दोनों लेवल्स होने चाहिए, एक आपका लेवल वो होना चाहिए जहां पे क्लोजिंग पे आप एग्जिट करोगे, एक लेवल वो होना चाहिए जहां पे अगर स्टॉक जाने लगे तो आप एग्जिट कर दो। ये सारी चीजें मैं इन डेप्थ सिखाता हूं कम्युनिटी में, तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो सीखने में, कॉल्स में नहीं, तो आप ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हो। आपको जितनी भी डिटेल्स हैं कॉमेंट सेक्शन में मिल जाएंगी। अगर हम यहाँ पे टारगेट की बात करें तो हमारा टारगेट एकदम फिक्स है 35 से 40% के आसपास का। तो ये रिस्क टू रिवॉर्ड कितना निकल के आता है, कहीं ना कहीं 0.24% का आप इधर देख सकते हो, मतलब 0.24 टाइम्स का, जिसका मतलब क्या हुआ, अगर एक रुपए का हमारा रिस्क है तो कितने रुपए का प्रॉफिट हो सकता है, 2.74 रुपीस का। ओके, तो ये था हमारा आज का पहला स्टॉक। सिर्फ टेक्निकली वाइज मैंने आपको यहाँ पे बताया है। एक बार जरा से इसके फंडामेंटल्स को भी चेकआउट कर लेते हैं, जिससे हमें और ज्यादा, अ, यहाँ पे कन्विक्शन मिल सकता है अपनी थ्योरी पे। ओके, तो यहाँ अगर हम लोग देखें, सिंपली मैं डालता हूँ यहाँ पे एडवांस एंजाइम, आपके सामने आ जाएगा।
अगर हम देखें तो इंडस्ट्री का यहाँ पे प्राइस टू इक्विटी रेशियो क्या है 37 और स्टॉक का क्या है 38, तो ज्यादा यहाँ पे कुछ भी बड़ा हुआ नहीं लग रहा। इंडस्ट्री का बुक वैल्यू जितना है उतना ही स्टॉक का भी है, तो यहाँ पे ये भी हमें ज्यादा बड़ा नहीं लग रहा। ओके, ये चीज हमें समझ में आ रही है। देन हम लोग अगर प्रॉफिट एंड लॉस पे आते हैं, हाईएस्ट एवर सेल्स आपको देखने को मिलेंगी, हाईएस्ट एवर प्रॉफिट्स आपको देखने को मिलेंगे। अगर हम यहाँ पे बैलेंस शीट में आते हैं, कुछ ज्यादा यहाँ पे डेट हम लोग को देखने को नहीं मिल रहा है। एंड अगर हम लोग इसके फिक्स्ड एसेट्स देखें तो वो भी ऑल टाइम हाई पे देखने को मिलेंगे। और भी काफी सारी चीजें हम लोग देखते हैं। अगर लाइक यहाँ पे हम लोग होल्डिंग में जाएं तो जो पब्लिक होल्डिंग है वो हमें कितने परसेंट की देखने को मिलती है, ये अराउंड 14% आप इसे माइनस कर सकते हो क्योंकि ये बड़े एच एन आईज की है। अगर हम लोग नॉर्मल रिटेल जनता की देखें तो इस 36% में से आप 14% को यहाँ पे माइनस कर सकते हो, तो हमारा क्या आएगा अराउंड अराउंड 22 या 23%। ये इतनी ज्यादा नहीं है होल्डिंग पब्लिक की। ओके, तो ये थे हमारे फंडामेंटल्स, ये थे हमारे टेक्निकल्स। आई होप ये स्टॉक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं अपने सेकंड स्टॉक के ऊपर, जिसके ऊपर मैं आपको यहाँ पे फंडामेंटल एनालिसिस उतना नहीं बताने वाला हूं, बट सिर्फ टेक्निकल्स हम लोग यहाँ पे चेकआउट करने वाले हैं। फंडामेंटल्स देखना आपके काम होंगे। तो ओके, तो अगर अब बात करें यहाँ पे अभी के लिए हमें क्या अच्छा देखने को मिल रहा है, तो देखिए वही चीज आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। बस ये मंथली चार्ट है तो अच्छे से आपको समझ में नहीं आ रहा होगा। अगर हम यहाँ पे वीकली चार्ट लगाते हैं तो क्लियर हो जाएंगी सारी की सारी चीजें कि यहाँ पे स्टॉक ने क्या करा है, एक kind of cup and handle pattern बनाया। ओके, मैं पर्सनली कप एंड हैंडल को कब यूज करता हूं, जब रिवर्सल आ रहा होता है। यहाँ पे हमारा क्या है, ये कंटिन्यूअस पैटर्न है कि स्टॉक ऑलरेडी अप ट्रेंड में है एंड अभी फिर से अप ट्रेंड में जा रहा है, तो आप इसको किसी के लिए भी यूज कर सकते हो। बट मेन चीज यहाँ पे क्या है कि स्टॉक ने Breakout कितना पुराना दिया है। तो आप देखोगे नवंबर 2023 और यहाँ पे जो आपका Breakout हुआ है वो है सितंबर में, तो करीब करीब 10 महीने पुराना Breakout है। उसके साथ हमें अच्छा क्या देखने को मिल रहा है कि एक शार्प मोमेंटम यहाँ पे आया है। सिर्फ और सिर्फ 4 हफ्ते के अंदर स्टॉक ने पूरे Breakout को कंप्लीट करा है एंड अच्छी खासी क्लोजिंग भी दी है, सिर्फ वीकली बेसिस पे बात करें तो। तीसरी अच्छी चीज यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रही है कि स्टॉक वापस से आ रहा है यहाँ पे रीटेस्ट करने के लिए अपने Breakout लेवल को। तो ये Breakout लेवल कौन सा है, अगर हम लोग यहाँ पे क्विकली नजर मारते हैं तो 277 से लेके 285 तक का आपको ये जोन देखने को मिलेगा। अब एक्चुअली में इसमें मेरा क्या ट्रेड प्लान रह सकता है, और सबसे पहली चीज मैं आपको बता दूं, इसके फंडामेंटल जरूर चेकआउट करेगा, आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीजें देखने को मिलेंगी। ओके, तो अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारा गेम प्लान बहुत ज्यादा सिंपल है। इसी लेवल के बीच में अगर हमें कोई रिवर्सल देखने को मिलता है तभी यहाँ पे हमारी एंट्री ट्रिगर हो सकती है। हमारी इन द सेंस मैं सिर्फ अपनी बात कर रहा हूँ, ये जितने भी स्टॉक एनालिसिस मार्केट एनालिसिस मैं आपके साथ शेयर करता हूँ ये सारे के सारे मेरे पर्सनल ओपिनियन रहते हैं। यहाँ पे मेरी कोई भी आप लोगों को रिकमेंडेशन नहीं है, मैं सिर्फ आपको सिखाने के लिए यहाँ पे आता हूँ। ओके, सो इस रिकमेंडेशन पे मैंने एकदम ज्यादा एम्फेसाइज करके तभी बोला है क्योंकि ज्यादातर लोग कभी कभार कमेंट सेक्शन में आके कह देते हैं कि सर आप कोई स्टॉक बताइए जो एक हफ्ते में डबल हो जाए या फिर एक हफ्ते में अच्छा खासा रिटर्न दे दे, तो मैं आपको रिकमेंड नहीं कर सकता एटलीस्ट अभी। तो अगर आगे चल के बात करें तो यहाँ पे मान लेते हैं हमारी एंट्री कहीं ट्रिगर हो गई, राइट, तो हमारा स्टॉप लॉस क्या रहेगा। तो यहाँ पे अगर आप वीकली चार्ट पे जाओगे तो आपको डिफरेंट टाइप के स्टॉप लॉस समझ में आएंगे। लाइक ये हमारी Breakout कैंडल है। अब इस Breakout कैंडल ने जो यहाँ पे लो बनाया है ये हमारे रेजिस्टेंस लेवल के बहुत पास है, तो अगर हम यहाँ पे अपना एसएल रखना चाहेंगे तो काफी ज्यादा रिस्की हो सकता है। ओके, तो अगर हम यहाँ पे अपना एक बार डेली चार्ट पे आके देखें और कोई बेटर स्टॉप लॉस फाइंड करें तो हमें बेटर स्टॉप लॉस कहाँ मिलेगा, इसी चीज को अगर हम यहाँ पे ले जाएं तो अब ये है थोड़ा बड़ा स्टॉप लॉस। कितना बड़ा स्टॉप लॉस हो सकता है, अराउंड थर्टीन परसेंट का। तो क्या इतने बड़े टारगेट्स भी मिल सकते हैं? तो एक तो एक बार जरा टारगेट्स की बात करते हैं और यहाँ पे मैं वापस से आपको फिबोनाची ही लगा के यहाँ पे टारगेट्स दिखाना चाहूंगा। तो अगर हम लोग एकदम हाई पे जाते हैं और यहाँ पे लो तक जाते हैं तो हमें क्या समझ में आएगा, इसके पहले टारगेट्स कहाँ पे हैं, थ्री सिक्सटी। तो चलिए मैं आपको इसके लिए मार्क कर देता हूँ, इसको आपके लिए मार्क कर देता हूँ एक्चुअली में। एंड यहाँ पे चलिए देखते हैं कि क्या हमारे टारगेट्स कितने परसेंटेज के हैं। तो ट्वेंटी थ्री परसेंट के टारगेट हैं एंड जो स्टॉप लॉस आ रहा है वो थर्टीन परसेंट के आसपास आ रहा है। और ये तब जब हमें एंट्री मिलती है टू नाइनटी टू पे, हो सकता है कि इसके नीचे भी एंट्री मिल जाए। तो जितना ज्यादा आपकी ये एंट्री नीचे होती जाएगी उतना ज्यादा बेटर होता जाएगा, वैसे वैसे हमारा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो और अच्छा सुधरता जाएगा और वन इस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो एक अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो होता है। और यहाँ पे हमारे टारगेट्स अब ट्वेंटी सिक्स परसेंट के हो चुके हैं। तो देखिए ये जो भी मैंने आपको स्टॉक्स यहाँ पे दिखाए हैं सिर्फ स्टडी पर्पज के लिए, मैं ये बिल्कुल भी नहीं चाहता कि आप लोग ये सोचो कि हमें, अ, तिलक नगर पच्चीस परसेंट पक्का देने वाला है तो अब मैं जा रहा हूं अपना घर बेचने और इसमें पैसा डालने के लिए, क्योंकि ये मैं पर्सनली खुद भी नहीं करता हूं। हो सकता है कि मैं इसमें ट्रेड भी ना लूं। अब क्यों ना मैं ट्रेड लूं, क्योंकि ये स्टॉक यहाँ पे रुके ही ना, अगर ये नीचे आ जाओ और ब्रेकडाउन दे दे, राइट। अगर आप सेरा को देखोगे तो उसके जो ऑल टाइम हाई का Breakout आया उसमें क्या प्रॉब्लम हुई है कि स्टॉक नीचे ही चला गया, उसने यहाँ पे रिवर्सल दिया ही नहीं तो हमें एंट्री मिली भी नहीं। तो इसी तरीके से आपको भी ध्यान देना है कि जब एंट्री मिले तो उसमें proper stop loss, proper target आपको पता होना चाहिए एंट्री करने से पहले। ओके, तो आई होप कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, आज की क्वालिटी अच्छी लगी होगी, मेरी वॉइस एकदम क्लियर आ रही होगी। तो नीचे कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, आप वहां पे अपना फीडबैक जरूर देके जाइए कि आपको पसंद आया कि नहीं, और ये भी जरूर बताइए कि तिलक नगर के आपको फंडामेंटल्स अच्छे लगे हैं कि नहीं। ओके, बिकॉज मैं आपके सारे कमेंट्स रीड करता हूं और सबके आंसर करता हूं, तो मैं भी चाहता हूं कि आप लोग भी मेरे क्वेश्चंस का आंसर जरूर दो। So till then thank you so much for watching guys, मिलते हैं हम लोग किसी ऐसे ही वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करिएगा।